तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। फाइनली आज का ये वीडियो जो है ना काफ़ी ज़बरदस्त और काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आज के इस वीडियो में हम लोग तीन चीज़ें सीखने वाले हैं। सबसे पहला जो टॉपिक है वो है निबंध लेखन। निबंध क्या है और निबंध लिखने का हंड्रेड परसेंट सही तरीका क्या है, क्या है ट्रिक जिसका, जिस ट्रिक का यूज़ करके आप लोग आसानी से आसान भाषा में निबंध लिख सकते हैं और फुल मार्क्स अपने मुट्ठी में ला सकते हैं, वो तरीका मैं आप लोगों को एकदम हंड्रेड परसेंट ज़बरदस्त ट्रिक बताऊंगी। उसके साथ साथ हम लोग पत्र लिखना सीखेंगे। पत्र दो तरह का होता है, औपचारिक पत्र और अनौपचारिक पत्र। ये दोनों क्या होता है और दोनों में क्या अंतर है और दोनों से एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है, किस तरह से पूछे जाते हैं, क्या है तरीका पूछने का और क्या है हंड्रेड परसेंट ज़बरदस्त और सही तरीका लिखने का पत्र, वो भी मैं आप लोगों को बताऊंगी। तो वीडियो में अंत तक आप लोग बने रहें और मैं पूरे विश्वास के साथ कहती हूँ कि अगर आप लोग वीडियो को लास्ट तक देखते हैं तो आप निबंध हो या फिर पत्र हो, दोनों लिखने में एकदम माहिर हो जाने वाले हैं और फुल मार्क्स आप लोगों के मुट्ठी में आ जाने वाला है। मैं आप लोगों को स्टार्टिंग में ही बता देना चाहती हूँ कि निबंध जो है ना, ये आठ नंबर का आप लोगों के एग्जाम में पूछा जाता है। जी हाँ, निबंध लिखने के लिए आप लोगों के एग्जाम में क्वेश्चन पेपर में आठ नंबर का आता है और जो पत्र है ना, पत्र लिखने के लिए ये आप लोगों के एग्जाम में पाँच नंबर का पूछा जाता है। तो सबसे पहले हम लोग निबंध लिखना सीखने वाले हैं। निबंध लिखने को कहा जाता है निबंध लेखन, इंग्लिश में कहते हैं एसे राइटिंग और उर्दू में कहा जाता है मजमून निगारी। जी हाँ, निबंध को उर्दू में क्या कहा जाता है, मजमून। ये एक्स्ट्रा नॉलेज रखिएगा, साथ में बहुत काम भी देगा, ठीक है। तो कौन कौन से वो इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो आप लोगों के एग्जाम में, जिस टॉपिक पर आप लोग के एग्जाम में निबंध लिखने के लिए आ सकते हैं, वो सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक मैं आप लोग को साथ में बताते भी चलूँगी। और एकदम चलिए आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। स्टार्टिंग में ही आप लोग वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दें, क्योंकि काफ़ी मेहनत और मुशक्क़त के बाद ये ट्रिक भी तैयार किया गया है और काफ़ी जांच पड़ताल, आप यूँ कह सकते हैं कि काफ़ी रिसर्च करने के बाद ऐसा सही और ज़बरदस्त ट्रिक आप लोग को बताया जा रहा है। तो स्टार्टिंग में वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। जो कुछ भी मैं आप लोगों को समझ समझाती हूँ ना, अगर आप लोगों को समझ में आता है तो लाइक करके जाहिर करें। अगर आप लोग नहीं लाइक नहीं करते हैं तो मुझे लगेगा कि आप लोगों को समझ में नहीं आया है। तो अगर समझ में आया है तो लाइक कर दे और जितना ज़्यादा हो सके शेयर कर दे, ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सके। चलिए, so now without any delay let's go to start. देखिए, निबंध जैसा कि मैं आप लोगों को बताई, निबंध जिसको इंग्लिश में कहा जाता है एसे और निबंध लिखने को निबंध लेखन कहा जाता है। निबंध लिखने का क्या है आसान तरीका, क्योंकि निबंध एक ऐसा टॉपिक है ना जो स्टूडेंट को काफ़ी परेशान करता है और उनको कंफ्यूज करके रखता है कि किस तरह से हम लिखें किसी भी टॉपिक पर। आप लोगों के एग्जाम में क्वेश्चन किस तरह से पूछा जाता है मैं आप लोगों को दिखा भी दे रही हूँ, स्क्रीन पर आप लोगों को शो हो रहा होगा। ये ट्वेल्थ क्लास का ऑफिशियल मॉडल पेपर है जो कि बिहार बोर्ड के ऑफिशियल वेबसाइट पर जारी किया गया था, यानी कि बिहार बोर्ड के द्वारा जारी किया गया ये ऑफिशियल मॉडल पेपर का क्वेश्चन पेपर है, क्वेश्चन है जो कि मैं आप लोग को स्क्रीन पर दिखा रही हूँ। देखिए, क्वेश्चन पूछा गया है, कि निम्नलिखित में से किसी एक विषय पर निबंध लिखें और साइड में देखिए आठ नंबर का है, ठीक है। किसी एक विषय पर, यानी कि ये यहाँ पर दो दो चार दो छः छः टॉपिक दिया गया है, इनमें से किसी एक टॉपिक पर, किसी एक विषय पर आप लोग को निबंध लिखना है। जैसे कि ऑप्शन ए में है हमारे प्रिय उत्सव, बी में है मेरे प्रिय कवि, विज्ञान के चमत्कार, वन संरक्षण, आरक्षण नीति, मोबाइल और विद्यार्थी, ठीक है ना। तो ये छः टॉपिक है, इनमें से किसी एक टॉपिक पर अगर आप लोग एकदम ज़बरदस्त अंदाज में निबंध लिख देते हैं तो फिर आप लोग को आठ नंबर मिल जाने वाला है, ठीक है। तो किस तरह लिखेंगे आप लोगों को कि एक नंबर भी ना कटे, आठ मार्क्स आप लोगों को मिल जाए पूरा का पूरा। चलिए समझ लेते हैं। और ये भी टेंथ क्लास वालों का भी मैं दिखा दे रही हूँ। टेंथ क्लास का जो ऑफिशियल मॉडल पेपर है उसमें निबंध लिखने के लिए देखिए इसमें दस नंबर का आया है, ये तो मैं ध्यान ही नहीं दी। क्वेश्चन पूछा गया है कि निम्नलिखित में से किसी एक विषय पर दिए गए संकेत बिंदुओं के आधार पर लगभग ढाई सौ से तीन सौ शब्दों में निबंध लिखें। और देखिए टेंथ क्लास वाले में तो ये दस नंबर का पूछा है, सोचिए। और कितने शब्दों में लिखा है देखिए बता भी दिया गया है, ढाई सौ से तीन सौ शब्दों में, ठीक है। अब आप लोग शब्द गिनने मत लगिएगा कि वन टू थ्री करके हम ढाई सौ या फिर तीन सौ शब्दों में ही लिखेंगे, ऐसा ज़रूरत नहीं है। देखिए निबंध लिखना है तो अगर आठ नंबर का पूछा है या फिर दस नंबर का पूछा है तो आप लोग आसानी से दो पेज में लिखेंगे, मतलब ज़्यादा से ज़्यादा आप लोगों को दो पेज में लिखना है, उससे ज़्यादा करेंगे तो फिर आप लोगों को उतना ही मार्क्स मिलेगा, ठीक है। तो अगर आप लोगों की जो हैंडराइटिंग है, आप लोग जो हैंडराइटिंग, आप लोगों का जो हैंडराइटिंग है उसमें अगर आप लोगों का शब्द का जो साइज़ है वो छोटा-छोटा है तो फिर आप लोग डेढ़ पेज में भी लिखेंगे तो आप लोग को फुल मार्क्स मिल जाएगा। लेकिन मैं कहूँगी कि चलिए ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग दो पेज ज़रूर लिखिएगा, दो पेज में निबंध, ठीक है। चलिए समझते हैं क्या है तरीका फटाफट, हंड्रेड परसेंट ट्रिक जो कि एकदम ज़बरदस्त है। देखिए ट्रिक में ये सात बातें हैं, सात पॉइंट। आप लोग गाना सुने होंगे ना, सात समुंदर पार मैं तेरे पीछे पीछे आ गई। सात समुंदर से सात बातें आप लोगों को याद रखना है। और ये सात पॉइंट, ये सात बातें कौन कौन सी है देखिए मैं लिख भी दी हूँ। पहला में है क्या, दूसरा में है क्यों, तीसरा में है कह, तीसरा में है कैसे, चौथा में है कब और पांचवा में है कहाँ और छठा में है लाभ और हानि। यानी कि जिस भी टॉपिक पर आप लोगों को निबंध लिखना है, ऐसे लिखना है, उस टॉपिक को उठा लीजिए। जैसे कि ये क्वेश्चन में यहाँ पर देख सकते हो दो चार एक पाँच, पाँच टॉपिक दिया गया है। या तो आप स्वास्थ्य पर लिखिए, नहीं तो देशभक्ति पर लिखिए, नहीं तो बकरीद पर लिखिए, नहीं तो राष्ट्रीय झंडा पर लिखिए, नहीं तो बाढ़ पर लिखिए। इन पांचों टॉपिक में से किसी एक पर आप लोगों को निबंध लिखना है। तो उस जिस भी टॉपिक पर आप लोगों को निबंध लिखना है उस टॉपिक को उठा लीजिए और एक एक करके आप लोगों को ये सातों सवाल अपने आप से करना है, ठीक है ना। अब हम एक टॉपिक उठा लेते हैं इसे समझाने के लिए, जैसे कि पर्यावरण प्रदूषण काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है क्योंकि इससे क्वेश्चन आप लोगों के एग्जाम में जैसे कि प्रीवियस क्वेश्चन पेपर में आया है ऑलरेडी, ठीक है। और ये इंपॉर्टेंट टॉपिक भी होता है क्योंकि अभी के ज़माने में पोल्यूशन यानी कि प्रदूषण बढ़ रहा है, तो ये एक टॉपिक है जो कि आप लोग के एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो आप लोगों को पर्यावरण प्रदूषण पर निबंध लिखना है तो इस टॉपिक को उठा लीजिए पर्यावरण प्रदूषण, और इसको उठा लीजिए और उसके बाद से ये सातों सवाल अपने आप से कीजिए। पर्यावरण प्रदूषण क्या है, सबसे पहला सवाल, और आप लोगों के अंदर से जो भी जवाब निकले बस उसको लफ्ज़ों को सजा कर लिख देना है। क्या आप लोगों को नहीं पता है कि पर्यावरण प्रदूषण किसे कहते हैं? हमारे पर्यावरण में कुछ ऐसे दूषित पदार्थ हैं जो कि प्राकृतिक को असंतुलित कर रहे हैं, उसके साथ साथ पर्यावरण और जीव जंतुओं को भी नुकसान पहुंचा रहे हैं। तो इसी घटना को क्या कहते हैं हम लोग? पर्यावरण प्रदूषण कहते हैं। ठीक है, बस इसी को लफ्ज़ों को सजा कर लिख देना है। देखिए मैं लिखी भी हूँ, क्योंकि आप लोग कहेंगे कि सिर्फ आप तो मैम आप तो ज़ुबान से ही बता दे रही हैं, एक एग्जाम्पल लेकर समझा देती तो हम लोग को और बेहतर तरीके से समझ में आता था। इसी वजह से मैं आप लोग को देखिए लिख कर दिखा भी दे रही हूँ, लिखी भी हूँ, स्क्रीन पर आप लोगों को शो हो रहा होगा। देखिए लिखा गया है, पहला जो क्वेश्चन मैं अपने आप से की और मेरे अंदर से जो जवाब मिला ना, बस उसी जवाब को लफ्ज़ों को सजा कर मैं लिख दी हूँ। और देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है। लिखा हुआ है, हमारे पर्यावरण में कुछ ऐसे दूषित पदार्थ उपस्थित हैं जिससे प्राकृतिक में असंतुलन के साथ साथ हमारे पर्यावरण और सभी जीव जंतुओं को बहुत बड़े पैमाने पर नुकसान पहुंचता है। पर्यावरण प्रदूषण कहलाता है। पर्यावरण प्रदूषण जो है आज मानव जगत को विनाश की ओर बढ़ रहा, बढ़ा रहा है। तो देखिए ये हो गया। जब मैं पहला सवाल क्या मतलब what is, क्या है पर्यावरण प्रदूषण, ये अपने आप से सवाल की तो मुझे जो भी जवाब मिला अपने अंदर से बस उसको यहाँ पर लफ्ज़ों को सजा कर लिख दी हूँ। तो ये हो गया बस। अब इसी तरह आप लोगों को अगला सवाल अपने आप से करना है कि पर्यावरण प्रदूषण क्यों होता है। अगला सवाल क्या है, वाई, पर्यावरण प्रदूषण क्यों होता है। तो देखिए जब मैं ये अपने आप से सवाल की ना तो मुझे जो जवाब मिला वो फिर से लिख दी हूँ कि पर्यावरण प्रदूषण का मूल कारक मानव जाति है। यानी कि पर्यावरण प्रदूषण का जो सबसे बड़ा कारण है वो हम लोग खुद मनुष्य ही हैं, इंसान हैं। ठीक है, वन उपवन को काटकर नए नए शहरों में परिवर्तित किया जा रहा है। कल कारखा कल कारखानों की अधिकता से हमारा पर्यावरण दूषित हो रहा है। कल कारखानों से निकलने वाले दूषित गैस एक तरफ वायु को प्रदूषित कर रहा है तो दूसरी तरफ उससे निकल निकले कचरे प्रायः नदियों में बहाकर जल को दूषित कर रहा है। मृत प्राणियों को यूं ही जहाँ तहाँ फेंक दिया जाता है तथा नदियों में बहा दिया जाता है, उससे भी हमारा पर्यावरण प्रदूषण हो रहा है। तो इस तरीके से आप लोगों के अंदर से जो भी जवाब मिले लफ्ज़ों को सजा कर लिख देना है, जैसा कि मैं लिखी हूँ। ठीक है, फिर मैं अगला सवाल की अपने आप से कि पर्यावरण प्रदूषण कैसे, यानी कि पर्यावरण प्रदूषण को कैसे रोका जा सकता है, रोकने का क्या उपाय है। तो देखिए जो फिर से मुझे जवाब मिला, फिर से लिख दी हूँ मैं, जब तक हम पर्यावरण प्रदूषण रोकने के लिए कोई विशेष कदम नहीं उठाएंगे तब तक यह प्रदूषण रुकने वाला नहीं है। देख सकते हैं कितने अच्छे तरीके से लफ्ज़ों को सजा कर लिखा गया है। इसी तरीके से आप लोगों को भी शब्दों को सजा कर लिखना है ताकि जो कॉपी चेक करने वाला है ना वो आप लोगों के निबंध को पढ़े ना तो एकदम खुश होकर फुल मार्क्स दे दे, एक नंबर भी ना कटे। तो देखिए लिखा गया है, जब तक हम पर्यावरण प्रदूषण रोकने के लिए कोई विशेष कदम नहीं उठाएंगे तब तक यह प्रदूषण रुकने वाला नहीं है। इसी वजह से पर्यावरण प्रदूषण के रोकथाम के लिए हमें उपाय ढूंढना ही होगा। हम अधिक से अधिक वृक्षारोपण करें, जंगलों को नष्ट होने से बचाना अनिवार्य है। कल कारखानों से निकले कचरों से नदियों को बचाना होगा, प्रदूषण कम करने वाले जीवों के संरक्षण का उपाय करना होगा, मल मूत्र को यत्र तत्र यत्र तत्र नहीं त्याग कर नियत स्थान पर त्यागना चाहिए और हमें प्लास्टिक के उपयोग को बहुत कम कर देना चाहिए, क्योंकि प्लास्टिक भी पर्यावरण प्रदूषण के बढ़ने का एक कारण है। ठीक है ना। तो ये हो गया पर्यावरण प्रदूषण से बचने का उपाय, कैसे बचे ये लिख दी मैं। अब फिर अगला सवाल पूछी मैं अपने आप से कि बताइए पर्यावरण प्रदूषण कब, मतलब कि ये कब खत्म होगा पर्यावरण प्रदूषण, या फिर इस यहाँ से आप इस तरह से भी सवाल बन सकता है कि पर्यावरण प्रदूषण कब होता है या फिर पर्यावरण प्रदूषण कब खत्म होगा। दो तरह से सवाल बन सकता है। तो आप जिस भी जिस तरीके से अपने आप से सवाल करें, बस आंसर मिले ना उसको लिख देना है। पर्यावरण प्रदूषण कब खत्म होगा, तो देखिए इसका मैं लिखी हूँ कि हमारा पर्यावरण अभी से नहीं बल्कि कई वर्षों से धीरे धीरे दूषित होते चला आ रहा है, जिसका परिणाम हमें अभी देखने को मिल रहा है और आगे अगर यही हाल रहा तो भविष्य में हमें इसके इसका बड़े पैमाने पर दुष्प्रभाव देखने को मिलेगा। और जब तक हम कोई एक निश्चित कदम नहीं उठा लेते हैं पर्यावरण को पर्यावरण प्रदूषण को रोकने के लिए, तब तक ये पर्यावरण प्रदूषण खत्म नहीं होने वाला है। तो इस तरह से आप लोग आंसर लिख सकते हैं। उसके बाद से देखिए अगला सवाल अपने आप से करना है कि पर्यावरण प्रदूषण कहाँ, वेयर है ना, यानी कि कहाँ होता है पर्यावरण प्रदूषण। तो बहुत आसान सवाल है, कहाँ नहीं है प्रदूषण, हर जगह इस पर्यावरण प्रदूषण जो हो रहा है इस पर्यावरण में हर जगह प्रदूषण है। तो देखिए मैं लिखी हूँ, हर जगह प्रदूषण ही प्रदूषण है। हवा प्रदूषित, जल प्रदूषित, भोजन प्रदूषित, सब और प्रदूषण ही प्रदूषण। आज प्रदूषण पर्यावरण में ही जीना प्राणियों का स्वभाव सा बन गया है, जिससे मनुष्य ही नहीं जगत के सभी प्राणी अल्प आयु हो गए हैं। यानी कि जो एज घट रहा है, कम ही उम्र में लोग मर जा रहे हैं, किसका कारण है? पॉल्यूशन यानी कि प्रदूषण का कारण है। ठीक है, कुछ प्राणी तो विलुप्त हो गए हैं जो हमारे लिए चिंता का विषय है। बिल्कुल सही बात है, कुछ प्राणी, कुछ जो जीव जंतु हैं, ठीक है, पक्षी वगैरह, वो भी विलुप्त हो गए हैं। आप देखते थे गौरैया कितना दिखाई देती थी, लेकिन अब आजकल नहीं दिखाई दे रही हैं। तो बहुत सारे जीव जंतु हैं जो कि विलुप्त हो गए हैं। क्या है रीज़न? पर्यावरण पर्यावरण प्रदूषण। ठीक है, अब देखिए अगला सवाल, लाभ। अब सोचिए जरा अपने आप से ये क्वेश्चन कीजिए कि पर्यावरण प्रदूषण जो पॉल्यूशन है, इसका कोई लाभ हो सकता है, कोई हमें प्रॉफिट हो सकता है, कोई फ़ायदा हो सकता है प्रदूषण से? जी नहीं, कोई फ़ायदा नहीं हो सकता है। तो आप लोग इसको स्किप कर दीजिएगा, लाभ में कुछ है ही नहीं इसका लाभ, तो आप लोग को लाभ नहीं लिखना है। लेकिन कुछ कुछ ऐसे टॉपिक होते हैं जिसका लाभ भी होता है और नुकसान भी होता है, तो उस उस टॉपिक का आप लाभ भी लिखेंगे और नुकसान, यानी कि उसका फ़ायदा और नुकसान दोनों लिखेंगे। लेकिन इस टॉपिक का सिर्फ हानि है, यानी कि नुकसान है, लाभ नहीं है, कोई फ़ायदा नहीं है, तो फ़ायदा मत लिखिए, आप इसका हानि लिखिए, नुकसान लिखिए कि प्रदूषण से क्या नुकसान होता है। तो देखिए मैं लिखी हूँ, प्रदूषण के दुष्प्रभाव से अनेक नए नए बीमारियों का मनुष्य शिकार हो रहा है। अल्प आयु भी प्रदूषण का ही दुष्प्रभाव है। मनुष्य ही नहीं बल्कि प्राणी जगत के हर जीव जंतु पर्यावरण प्रदूषण के दुष्प्रभाव से असमय मृत्यु को प्राप्त कर रहे हैं। बिल्कुल सही बात लिखा है। प्रदूषण के प्रभाव से क्या हो रहा है, अनेक नए तरह नए नए बीमारियां हो रही हैं और नए नए बीमारियों का शिकार मनुष्य हो रहा है, ठीक है। और उम्र घटना घटने की जो समस्या चल रही है ये किसके वजह से, पर्यावरण प्रदूषण के कारण, ठीक है। जो अचानक मृत्यु हो जा रही है लोगों की, ये भी पर्यावरण प्रदूषण के कारण ही, अचानक असमय मृत्यु हो जाना, ठीक है। अकाल, बाढ़, अतिवृष्टि इत्यादि भी प्रदूषण के ही दुष्प्रभाव हैं। इस तरह का ढेर सारा नुकसान, और अगर हम लोग इस पर कंट्रोल नहीं किए तो आगे चलकर बड़े पैमाने पर हम लोग को नुकसान झेलना पड़ेगा पर्यावरण प्रदूषण के कारण। तो इस तरह आप लोग को ढेर सारा हानि यानी कि ढेर सारा नुकसान लिख देना है, ठीक है। तो पर्यावरण प्रदूषण का सिर्फ यहाँ पर नुकसान था तो हम सिर्फ नुकसान लिख दिए हैं, लेकिन कुछ कुछ ऐसे टॉपिक होते हैं जैसा कि मैं आप लोग को बताई जिसका नुकसान भी होता है और उसका फ़ायदा भी होता है, तो फ़ायदा नुकसान दोनों लिखना है। लेकिन कुछ कुछ ऐसे टॉपिक होता है जिसका सिर्फ फ़ायदा ही होता है, नुकसान नहीं होता है, तो उस वक्त आप लोग सिर्फ उसका फ़ायदा लिख देंगे, नुकसान नहीं लिखेंगे। तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं पर्यावरण प्रदूषण ये एक टॉपिक था और इस पर मैं ये सातों सवाल एक एक करके खुद से मैं की और इससे जो भी जवाब हमें मिला बस शब्दों को सजा कर लिख दी। और आप स्क्रीन पर देखिए इतना लंबा चौड़ा एक निबंध लिखकर खड़ा हो गया है, यानी कि एक निबंध लिखकर मैं तैयार कर दी हूँ बस इसी ट्रिक का यूज़ करके। तो इस तरह आप भी कर सकते हैं। मैं कहती हूँ आप लोग एक बार ज़रूर ट्राई करें, इस ट्रिक का यूज़ करें। सातों सवाल एक एक करके अपने आप से पूछना है। जिस भी टॉपिक के ऊपर आप लोग निबंध लिख रहे हैं बस उस टॉपिक को उठाना है और सातों सवाल एक एक करके अपने आप से पूछना है। जो भी जवाब मिले लफ्ज़ों को सजाकर लिख देना है। इस ट्रिक का यूज़ करके आप किसी भी टॉपिक के पीछे ढेर सारी बातों को लिखकर एक निबंध यानी कि मजमून खड़ा कर सकते हैं। जी हाँ, निबंध को उर्दू में क्या कहा जाता है, मजमून। तो एक निबंध लिखकर खड़ा कर सकते हैं, ठीक है ना। जैसे मैं दिखाई आप लोगों को यहाँ पर पढ़कर जो लिखी थी। एक और टॉपिक ले लेते हैं, देशभक्ति। अब देशभक्ति एक टॉपिक है, अपने आप से सवाल कीजिए देशभक्ति क्या है। देशभक्ति आप लोग जानते हैं देश के प्रति प्रेम ही क्या कहलाता है, देशभक्ति कहलाता है। बस वही लिख देना है। देशभक्ति क्या है, एक भावना है जिसका अर्थ होता है देश के प्रति प्रेम। देखिए मैं लिख दी हूँ, इसी ट्रिक का यूज़ करके निबंध खड़ा कर दी हूँ, आप लोगों को स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा। देशभक्ति एक भावना है जिसका अर्थ होता है देश के प्रति प्रेम, अपने राष्ट्र के प्रति श्रद्धा और प्रेम रखना ही देशभक्ति कहलाता है। देख सकते हैं ये पहले सवाल का जवाब मिला मुझे, तो मैं लफ्ज़ों को सजा कर लिख दी हूँ। उसी तरीके से दूसरा सवाल जब मैं की कि देशभक्ति क्यों क्यों ज़रूरी है देशभक्ति, तो अपने देश की अखंडता को बनाए रखने, संसाधनों की रक्षा करने, देश की उन्नति, सुख, समृद्धि, विकास और परिपूर्णता को बनाए रखने के लिए उस देश में निवास करने वाले लोगों के अंदर देशभक्ति होना आवश्यक है। हमें अपने देश के प्रति कृतज्ञ होना चाहिए, क्योंकि जिस देश में हम जन्म लिए हैं, जिस देश की मिट्टी से उत्पन्न फल खाकर हम पले हैं, वह हमारी मातृभूमि माँ के समान है। आज यह आवश्यकता है कि समाज का नेतृत्व कर लोगों में देशभक्ति की भावना जागृत करने की कोशिश की जाए। कितने अच्छे तरीके से लिख दिया गया है, एक तरह से जोश भी पैदा हो जा रहा है पढ़ने के दौरान। इस तरह से आप लोग को लिखना है। फिर अगला सवाल, देशभक्ति कैसे, ठीक है, यानी कि देशभक्ति कैसी होनी चाहिए, तो लिख दी हूँ, मतलब देश, देशभक्ति कैसे करें हम, तो इस तरह सवाल है। तो इसका जवाब जो भी मिला, देखिए मैं लिखी हूँ कितने अच्छे तरीके से खूबसूरत अंदाज में। संविधान के नियमों का पालन करना, देश की अखंडता को बनाए रखना, देश की उन्नति की भावना रखना, देश के संसाधनों की रक्षा कर उसके संवर्धन के बारे में सोचना, अर्थात देश के हित के कार्य करना ही देशभक्ति का सच्चा स्वरूप है। एक सच्चा देशभक्त मातृभूमि को स्वर्ग से भी बढ़कर मानते हैं। भारत में समय-समय पर अनेक महापुरुषों ने देश के लिए अपना सर्वस्व निछावर कर दिया, जिनका नाम अभी भी अमर है और हमेशा रहेगा। तो इस तरह जो क्वेश्चन था कि देशभक्ति कैसी होनी चाहिए, हो गया आंसर। देखिए कितने अच्छे तरीके से। तो इसी तरीके से मैं, आप लोग देख सकते हैं स्क्रीन पर लंबा चौड़ा मैं लिखकर खड़ा कर दी हूँ, बस बात ख़त्म। तो ये हो गया निबंध। दो टॉपिक पर मैं आप लोगों को एग्जाम्पल दी, एक तो देशभक्ति पर और दूसरा किस पर, पर्यावरण प्रदूषण पर। आप भी एक टॉपिक उठाइए, जैसा कि मैं आप लोगों को एक टॉपिक दे दे रही हूँ, ग्लोबल वार्मिंग। ग्लोबल वार्मिंग पर आप लोग इसी ट्रिक का यूज़ करते हुए निबंध लिखकर खड़ा कीजिए 300 शब्दों में। अभी आप लोग एक बार प्रैक्टिस कर लेंगे, घर पर अपने कॉपी पर लिख कर प्रैक्टिस कर लेंगे तो इस तरह प्रैक्टिस हुआ रहेगा तो फाइनल एग्जाम में कोई दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। तो आप लोगों का होमवर्क ये है कि आप लोग ग्लोबल वार्मिंग पर क्या करेंगे, निबंध लिखेंगे इसी ट्रिक का यूज़ करते हुए। कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक भी बता दे रही हूँ जिससे आप लोग के एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाएंगे। जैसे कि एक इंपॉर्टेंट टॉपिक हो गया प्रिय में पूछेगा कि आपका प्रिय कवि, मतलब जैसा कि दिखाई में देखिए मॉडल पेपर था उसमें भी पूछा गया है, लिखा गया है ना हमारे प्रिय उत्सव या फिर मेरे प्रिय कवि। जो प्रिय होता है ना, हम या तो पूछेगा मेरे प्रिय कवि के ऊपर निबंध लिखिए, या फिर मेरे प्रिय उत्सव यानी कि पर्व, या फिर मेरी प्रिय पुस्तक, ठीक है ना, इस तरह से पूछेगा। तो प्रिय करके कोई एक टॉपिक दिया रहेगा तो आप लोग को बताना रहता है कि मेरे आपके प्रिय कवि कौन है। जैसे कि यहाँ पर है ना मेरे प्रिय कवि, तो इस पर आप लोग को निबंध लिखना है मेरे प्रिय कवि। तो ट्रिक यही है, बस ये क्वेश्चन है ना, सातों सवाल अब आगे पीछे हो जाएंगे। मेरे प्रिय कवि, अब सबसे पहला सवाल है क्या, तो सूट नहीं करेगा मेरे प्रिय कवि क्या, सूट नहीं ना कर रहा है, लेकिन इसी की जगह आप लोग कौन ला देते हैं, मेरे प्रिय कवि बताइए कौन है, तो आप लोग लिखेंगे मेरे प्रिय कवि ये हैं, जैसे कि तुलसीदास हो गए या फिर जो भी है मिर्ज़ा गालिब वगैरह, जो भी आप लोग के प्रिय कवि हैं वो लिख दीजिए, मेरे प्रिय कवि जो है वो ये हैं। अब अगला सवाल कीजिए, देखिए दूसरा सवाल क्या है, क्यों। अब आपके प्रिय जो कवि हैं, जो भी आप लोगों ने नाम बताया है वो क्यों है, तो क्यों आ गया ना दूसरा सवाल, तो क्यों है अब आप लोग को लिखकर बताना है क्यों आप उनको अपना प्रिय मानते हैं।
ये आप लोगों को लिखना है। और इसी तरीके से हर एक सवाल करेंगे और जवाब जो भी मिलता जाएगा आप उसके पीछे ढेर सारी बातों को लिखकर निबंध खड़ा कर सकते हैं। बस यही मैं बताना चाहती हूँ कि ये ट्रिक भले ही आप लोगों को स्टार्टिंग में थोड़ा ऑड वियर्ड लगे, लेकिन हाँ, एक बार इस ट्रिक का यूज़ करके निबंध लिख कर देखिए। इतना आसान, इतना ज़बरदस्त ट्रिक आप लोगों को यूट्यूब पर कोई नहीं बताया है। आप लोग पूरा यूट्यूब खंगाल डालिए, ऐसा ट्रिक आप लोग को कहीं नहीं मिलेगा। बहुत ही आसान ट्रिक है और इस ट्रिक का यूज़ करके आप आसानी से निबंध लिख सकते हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पर फाइनली आई होप आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि निबंध कैसे लिखना है। सबसे आसान तरीका मैं बताई हूँ, इससे आसान और कोई तरीका नहीं हो सकता है, ठीक है। इस तरीके का यूज़ कीजिए, इस ट्रिक का यूज़ कीजिए, आप आसानी से किसी भी निबंध को लिख सकते हैं, किसी टॉपिक पर निबंध लिख सकते हैं। अब चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले टॉपिक को समझते हैं, पत्र लेखन। पत्र जिसको चिट्ठी भी कहा जाता है, इंग्लिश में कहते हैं हम लोग इसको लेटर और हिंदी में कहा जाता है ख़त, ठीक है। और पत्र लिखने को पत्र लेखन, हिंदी में पत्र लेखन और इंग्लिश में लेटर राइटिंग और उर्दू में कहा जाता है खुतूत निगारी। अब हम लोग यहाँ पर समझते हैं कि पत्र लिखने का हंड्रेड परसेंट सही और ज़बरदस्त ट्रिक क्या है। उससे पहले ज़रा पत्र के बारे में कुछ और जानकारी ले लीजिए। पत्र दो तरह का होता है, जैसा कि मैं लिख दी हूँ। एक होता है अनौपचारिक पत्र और एक होता है औपचारिक पत्र। इंग्लिश में जिस तरह आप लोग पढ़े होंगे लेटर के दो टाइप होते हैं, एक इनफॉर्मल और एक फॉर्मल। उसी तरह हिंदी में भी होता है अनौपचारिक पत्र और औपचारिक पत्र। ये दो तरह के पत्र होते हैं। अनौपचारिक पत्र उस तरह के पत्र को कहते हैं जो सगे संबंधियों के पास लिखे जाते हैं, जैसे कि पिता हो गई, माता हो गई, चाचा, मामा, फूफा, फूफी, मित्र वगैरह। तो आपके कोई सगे संबंधी हैं, रिश्तेदार हैं, तो रिश्तेदारों के पास, सगे संबंधियों के पास जो पत्र लिखे जाते हैं, जो ख़त लिखे जाते हैं, उस तरह के पत्र को कहा जाता है अनौपचारिक पत्र। क्या कहते हैं? अनौपचारिक पत्र। और औपचारिक पत्र उस तरह के पत्र को कहते हैं जो जिससे आपका कोई रिश्ता नहीं है, आप या तो नौकरी पाने के लिए पत्र लिख रहे हैं, मतलब कि नौकरी पाने के लिए, किसी भी फील्ड में नौकरी पाने के लिए अगर आप पत्र लिखते हैं, या फिर छुट्टी के लिए पत्र लिखते हैं, या फिर आप यूँ कह सकते हैं किसी चीज़ का अनुरोध करने के लिए, किसी चीज़ की अनुमति लेने के लिए, या फिर किसी चीज़ की सुविधा के लिए, छात्रवृत्ति के लिए, छुट्टी के लिए, या फिर किसी भी तरह की सुविधा के लिए आप किसी बड़े पद पर स्थापित किसी व्यक्ति के पास पत्र लिखते हैं ना, तो उस तरह के पत्र को कहा जाता है औपचारिक पत्र। मतलब कि औपचारिक पत्र जो होता है ये किसी चीज़ की आवेदन करने के लिए, शिकायत करने के लिए, या कुछ अनुरोध करने के लिए, या फिर सहमति पाने, सहमति लेने के लिए ही लिखा जाता है। तो उस तरह के पत्र को क्या कहते हैं? औपचारिक पत्र। और औपचारिक पत्र में ही आता है आवेदन पत्र, सरकारी पत्र और व्यावसायिक पत्र, शिकायती पत्र, इस तरह के बहुत सारे पत्र होते हैं, जिसमें से आप लोगों के एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है आवेदन पत्र लिखने को, आवेदन पत्र लिखने के लिए आता है। अब यहाँ पर ध्यान से समझिए, चाहे टेंथ क्लास का एग्जाम हो या फिर ट्वेल्थ क्लास का एग्जाम हो, आप लोगों के एग्जाम में ये दोनों पत्र लिखने के लिए आता है, यानी कि अनौपचारिक पत्र भी आता है और औपचारिक पत्र भी आता है। अथवा में कर कर देगा। एक क्वेश्चन मान लीजिए क्वेश्चन नंबर थ्री है, उसमें दे दिया है औपचारिक पत्र लिखने के लिए, ठीक है, कि आप अपने प्रधानाचार्य के पास छुट्टी पाने के लिए पत्र लिखें, ठीक है, और उसी क्वेश्चन नंबर थ्री में ही अथवा में करके देता है अनौपचारिक पत्र, ठीक है। मतलब कि आप क्वेश्चन नंबर थ्री बनाइए नहीं तो उसका अथवा है, मतलब कि आप क्वेश्चन नंबर थ्री उसको उसका आंसर नहीं पता है, आपको औपचारिक पत्र लिखने नहीं आता है, तो अथवा में करके जो अनौपचारिक पत्र देता है उसको लिख दीजिए, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर थ्री में मान लीजिए दिया है औपचारिक पत्र, तो उसी का अथवा में करके देगा अनौपचारिक पत्र, या तो क्वेश्चन नंबर थ्री में दे दिएगा दे देगा अनौपचारिक पत्र, यानी कि अपने सगे संबंधियों के पास पत्र लिखने की बोलता बोलता है कि आप अपने पिताजी के पास पत्र लिखिए साइकिल खरीदने के लिए, ठीक है, पैसा मांगिए, या फिर अपने भाई के पास पत्र लिखिए। तो सगे संबंधियों के पास जो पत्र लिखे जाते हैं, जैसा कि मैं आप लोगों को बताई, उसको क्या कहते हैं, अनौपचारिक पत्र। तो क्वेश्चन नंबर थ्री है, उसमें दे देगा अनौपचारिक पत्र और अथवा में करके दे देगा औपचारिक पत्र। या तो अनौपचारिक पत्र आप लिखिए, नहीं तो औपचारिक पत्र लिखिए, ठीक है ना। अगर आप लोग को औपचारिक पत्र लिखने आता है तो औपचारिक पत्र लिख दीजिए, अगर अनौपचारिक पत्र लिखने आता है, औपचारिक पत्र लिखने नहीं आता है तो उसको लिख दीजिए। तो इस तरीके से अथवा में करके देता है, एक औपचारिक पत्र लिखने के लिए आता है और उसी का अथवा में करके अनौपचारिक पत्र लिखने के लिए आता है, ठीक है। लेकिन अभी एक दो सालों से ऐसा नहीं हो रहा है। अब क्या हो रहा है कि आप लोगों के एग्जाम में सिर्फ औपचारिक पत्र लिखने के लिए आ रहा है, यानी कि आवेदन पत्र ही लिखने के लिए आ रहा है, अनौपचारिक पत्र लिखने के लिए नहीं आ रहा है। जैसे कि सगे संबंधियों के पास पत्र लिखने के लिए एग्जाम में पूछा जाता है ना, तो एक दो सालों से ऐसा नहीं हो रहा है, ठीक है ना। तो इस चीज़ का ध्यान रखें कि आप लोगों का पूरा फोकस होना चाहिए आवेदन पत्र लिखने पर, क्योंकि क्वेश्चन नंबर मान लीजिए थ्री है, उसमें क्या कर रहा है, औपचारिक पत्र यानी कि आवेदन पत्र लिखने के लिए दे रहा है, और अथवा में कर कर उसमें भी आवेदन पत्र लिखने के लिए दे रहा है, यानी कि दोनों जो क्वेश्चन पूछ रहा है ना उसमें आवेदन पत्र लिखने के लिए ही बोल रहा है, यानी कि औपचारिक पत्र ही दे रहा है, अनौपचारिक अब धीरे धीरे ख़त्म किया जा रहा है। तो इस वजह से मैं आप लोगों को कहना चाहती हूँ कि आप लोग आवेदन पत्र पर आवेदन पत्र लिखने पर फोकस कीजिए, और इसका एकदम ज़बरदस्त ट्रिक मैं आप लोगों को बताऊंगी। लेकिन चलिए उससे पहले अनौपचारिक पत्र यानी कि जो अपने सगे संबंधियों के पास पत्र लिखे जाते हैं उसको कैसे लिखा जाता है, क्या है हंड्रेड परसेंट सही तरीका कि एक परसेंट भी आप लोगों का मार्क्स नहीं कटेगा, एक मार्क्स भी नहीं कटेगा, उस एकदम हंड्रेड परसेंट ज़बरदस्त और सही तरीके को मैं आप लोगों को बताती हूँ, ताकि अनौपचारिक पत्र या फिर औपचारिक पत्र कोई भी पत्र लिखने के लिए आप लोग के एग्जाम में आए तो आप लोग एकदम ज़बरदस्त अंदाज में लिखें और आप लोग के मुट्ठी में फुल मार्क्स आ जाए। तो चलिए, अगर आप लोग यहाँ तक स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, ले लीजिए फटाफट स्क्रीनशॉट। तो चलिए अब हम लोग समझ लेते हैं सबसे पहले कि जो अनौपचारिक पत्र होते हैं यानी कि अपने सगे संबंधी और रिश्तेदारों के पास खत यानी कि पत्र लिखे जाते हैं, उसके लिखने का तरीका क्या है। हंड्रेड परसेंट एकदम ज़बरदस्त और सही तरीका बताने वाली हूँ, ध्यान से सुनिएगा। सबसे पहले तो पत्र लिखने के लिए आप लोग अपने पेज के दाएं तरफ चले जाएं और दाएं तरफ जाकर कोने में यहाँ पर आप लोगों को शहर का नाम डालना है, यानी कि पता डालना है अपना, और डेट डालना है, आपके आप पूरा पता डालना है। मैं यहाँ पर सिर्फ पटना सिटी लिखी हूँ, तो इतना शॉर्टकट आप लोगों को नहीं लिखना है, आप लोगों को पूरा पता लिखना है और जस्ट नीचे आप लोगों को उसी के एक लाइन नीचे डेट लिखना है, जैसे कि मैं लिख दी हूँ दो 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 हज़ार चौबीस, आज दो तारीख है और दूसरा महीना, ठीक है ना, दो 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 हज़ार चौबीस में लिख दी हूँ। तो इस तरह से आप लोगों को यहाँ पर पता और डेट डालना होता है, ठीक है। और जस्ट एक लाइन नीचे आ जाना है, इसी के एक लाइन नीचे, और एक लाइन नीचे आने के बाद आप लोगों को किधर जाना है, डायरेक्ट बाएं तरफ जाना है। ये है बायां साइड, तो जहाँ पर आप लोग दाएं तरफ पता और डेट डाले हैं उसी के एक लाइन नीचे चले आना है और कहाँ जाना है, इधर जाना है, बाएं तरफ आना है। और बाएं तरफ आकर यहाँ पर संबोधन करना है, यानी कि जिसके पास आप लोग पत्र लिखते हैं उसको संबोधित किया जाता है किस नाम से। अगर आप अपने माता पिता के पास पत्र लिख रहे हैं तो लिखिएगा आदरणीय माता जी, या फिर आदरणीय माता श्री, या फिर आदरणीय पिताश्री, या फिर पिताजी, ठीक है ना। देखिए यहाँ पर ध्यान रखिएगा, ये दीदी के पास खत लिखा गया, मैं अपनी बड़ी बहन के पास खत लिखी हूँ, पत्र लिखी हूँ, तो इसी वजह से मैं लिख दी हूँ प्रिय दीदी। यहाँ से दो बात आप लोग ध्यान में रखिएगा। पहला पॉइंट ये कि मित्र हो या फिर भाई हो या फिर बहन हो, इन तीनों लोगों को छोड़कर बाकी जिसके पास भी आप खत लिख रहे हो, यानी कि पत्र लिख रहे हो, उसके संबोधन में आप लोग आदरणीय लगाएंगे। यानी कि अगर पिताजी के पास लिख रहे हैं तो आदरणीय, यहाँ पर प्रिय नहीं रहेगा, आदरणीय रहेगा, आदरणीय पिताजी या फिर आदरणीय पिताश्री। या फिर माता के पास लिख रहे हैं तो आदरणीय माता जी या फिर आदरणीय माताश्री। मौसा के पास लिख रहे हैं तो आदरणीय मौसा जी, आदरणीय चाचा जी, आदरणीय मामा जी, आदरणीय फूफा जी, आदरणीय मामी जी, इसी तरह से आप लोग को कर कर लिखना है। मतलब कि मित्र, भाई और बहन, इन तीनों लोगों को छोड़कर आप किसी के पास भी पत्र लिखिए, संबोधन में आप लोग को क्या लगाना है, आदरणीय लगाना है। और दूसरा पॉइंट ये है कि अगर आप अपने मित्र, अपने भाई और बहन, इन तीनों लोगों के पास पत्र लिख रहे हैं तो प्रिय लगाना है। जैसे कि मैं लिख दी हूँ प्रिय दीदी या फिर प्रिय भैया, इस तरह से, या फिर प्रिय अपने मित्र को जो भी नाम है आपके मित्र का वो लिख देना है, प्रिय मित्र या फिर प्रिय सहेली या फिर प्रिय दोस्त, इस तरीके से। तो भाई, मित्र और बहन, इन तीनों को अगर संबोधित करना है तो प्रिय लगाकर संबोधित करेंगे। जैसे कि मैं लिख दी हूँ प्रिय दीदी, और ध्यान रखिएगा ये एक्सक्लेमेशन मार्क जो मैं दी हूँ ना, इसको देना ज़रूरी होता है, इसको ज़रूर दीजिएगा। प्रिय दीदी संबोधित करके यहाँ पर एक्सक्लेमेशन मार्क आप लोगों को लगा देना है। और फिर इसी, इसी के जस्ट नीचे एक लाइन चले आना है और आप लोग को अभिवादन करना है, जैसे कि सादर प्रणाम। अब यहाँ पर ध्यान रखिएगा, आप अपने मित्र और अपने छोटे भाई बहन को छोड़कर आप अपने बड़े भाई और बड़ी बहन और बाकी जित के जिसके पास भी आप लोग पत्र लिख रहे हैं उसके अभिवादन में आप लोग सादर प्रणाम लिखेंगे। जैसे कि ये मैं बड़ी बहन के पास लिखी हूँ तो सादर प्रणाम लिखी हूँ, अगर बड़े भाई के पास लिखती तो सादर प्रणाम लिखती अभिवादन में, या फिर किसी के पास भी लिखिए, माता पिता मौसा मौसी, चचा चाची, फूफा फूफी, मामा मामी, किसी के पास भी लिखिए, आप सादर प्रणाम अभिवादन में लिखेंगे, जैसा कि मैं लिख दी हूँ। लेकिन अगर मैं अपने छोटी बहन के पास खत लिखी रहती, मतलब कि पत्र लिखी रहती, तो यहाँ पर सादर प्रणाम ना लिखकर मैं क्या लिखती, नमस्कार या फिर नमस्ते लिख दी, क्योंकि वो हमसे छोटी है बहन। तो छोटी बहन के पास अगर आप पत्र लिख रहे हैं या फिर छोटे भाई के पास या फिर अपने मित्र के पास, तो आप लोगों को लिखना है नमस्कार या फिर नमस्ते यहाँ पर अभिवादन में। लेकिन अगर आप अपने से बड़े या फिर अपने भाई या फिर अपनी बहन या फिर अपने अपने से बड़े किसी के पास भी लिख रहे हैं तो सादर प्रणाम लिखना है, क्योंकि प्रणाम करना ज़रूरी है, ठीक है, अपने से बड़ों को, ठीक है। तो सादर प्रणाम और उसके बाद से ये एक्सक्लेमेशन मार्क, ये हो गया संबोधन, मतलब पहले लाइन में, और दूसरे लाइन में हो गया अभिवादन, संबोधन और अभिवादन हो गया। उसके बाद से आप लोगों को खत लिखने की शुरुआत करनी है। अब यहीं पर जो है ना, बहुत सारे स्टूडेंट स्टार्टिंग उनका ज़बरदस्त नहीं होता है, जिसको वजह से उनकी नंबर कट जाती है, ठीक है। ध्यान रखिएगा, एक नंबर तो आप लोग को यहाँ से मिलता है, मैं आप लोगों को बता भी दे रही हूँ कि पाँच नंबर कहाँ से मिलता है। एक नंबर यहाँ से, एक न, मतलब कि पता और डेट डाले हैं कि नहीं, दूसरा नंबर आप संबोधन किए हैं कि नहीं, तीसरा नंबर आप लोग अभिवादन किए हैं कि नहीं, चौथा नंबर आप लोगों के जो पत्र है, पत्र का आप लोग का स्टार्टिंग कैसा है और फिर आप लोग एंडिंग कैसा किए हैं, इससे चार मतलब चौथा नंबर मिल गया। और पांचवा नंबर आप लास्ट में ले जाकर, मतलब आपकी बहन और उसके बाद से लास्ट में जिसके पास आप लोग पत्र लिखे हैं उसका पता लिखे हैं कि नहीं, यहाँ देखता है कॉपी चेक करने वाला, तो मात्र आप मतलब लास्ट में आकर आप लोगों को फुल मार्क्स यानी कि पाँच नंबर दे देता है। तो इस तरह आप लोग को पाँच नंबर मिलता है, पाँच मार्क्स। तो यहाँ तक तो हो गया संबोधन और अभिवादन। स्टार्टिंग आप लोग का ज़बरदस्त होना चाहिए, इसी वजह से मैं स्टार्टिंग खुद से ही लिख दी हूँ। देखिए बहुत ही अच्छे तरीके से सोच समझ कर मैं स्टार्टिंग लिखी हूँ। मैं ईश्वर की असीम अनुकृपा से स्वस्थ एवं सकुशल हूँ, आशा करती हूँ कि आप भी स्वस्थ एवं सकुशल होंगे। आप लोगों को भी स्टार्टिंग इसी तरीके से करना है। आप देखिए मैं ब्लैक कलर के मार्कर से लिखी हूँ ना, जो भी ब्लैक कलर के मार्कर से लिखी हूँ, ये दोनों वाक्य लिखी हूँ, इन दोनों लाइन को आप लोग याद कर लीजिए। ये आप लोग हर पत्र में लिखिएगा, चाहे आप अपने माता के पास लिख रहे हो, पिता के पास लिख रहे हो, बड़ी बहन, छोटी बहन, बड़ा भाई, छोटा भाई, मित्र, या फिर किसी के पास लिखिए, ये स्टार्टिंग आप लोगों का होना चाहिए। स्टार्टिंग क्या है, मैं ईश्वर की असीम कृपा से स्वस्थ एवं सकुशल हूँ, आशा करती हूँ या फिर करता हूँ कि आप भी स्वस्थ एवं सकुशल होंगी या फिर होंगे। इस तरीके से आप लोग को स्टार्टिंग करना है, इसको याद कर लीजिए। आप किसी के पास भी पत्र क्यों ना लिखे हो, किसी मुद्दे पर आप लोगों का स्टार्टिंग इसी तरीके से होना चाहिए, ठीक है ना। अब ये स्टार्टिंग इस तरह लिखने के बाद आप किस टॉपिक पर ये पत्र लिखे हैं, किस लिए पत्र लिखे हैं, अब यहाँ से आप लोगों को लिखना स्टार्ट करना है। अब जब मैं यहाँ पर जो ब्लू कलर के मार्कर से लिखी हूँ ना, ये आप लोगों के टॉपिक के ऊपर डिपेंड करता है कि आप किस टॉपिक पर पत्र लिखे हैं। ये आप पर डिपेंड करता है कि यहाँ पर आप कितने अच्छे तरीके से लफ्ज़ों को सजा कर लिख रहे हैं, शब्दों को सजा कर लिख रहे हैं। जैसे कि ये पत्र लिखा गया अपनी प्रिय दीदी के पास, यानी कि मैं अपनी बड़ी बहन के पास लिखी हूँ, किस लिए आप लोग को बता भी दे रही हूँ, क्वेश्चन पढ़कर देखिए।
स्क्रीन पर आप लोगों को शो रहा होगा। क्वेश्चन है कि इस साल की ठंड एवं कुहासे का वर्णन करते हुए मुंबई में रहने वाली अपनी बड़ी बहन के पास एक पत्र लिखें। ये है क्वेश्चन और इसी का आंसर मैं यहाँ पर लिख दी हूँ। यानी कि बड़ी बहन के पास पत्र लिखना है जो कि मुंबई में रहती हैं, और उस पत्र में क्या करना है, टॉपिक क्या है पत्र लिखने का, टॉपिक ये है कि इस साल की, ये मतलब ये जो साल बीता है उस इस साल का ठंड और कुहासे का वर्णन करना है कि कैसा रहा ठंड का मौसम, कुहासा वगैरह के बारे में आप लोग को बताना है, बस यही बात है। तो वही मैं लिखी हूँ, मतलब टॉपिक क्या है, ठंड और कुहासे के बारे में बताना जो साल बीता है, ठीक है। तो देखिए मैं लिखी हूँ कितने ज़बरदस्त अंदाज में और कितने अच्छे तरीके से लफ्ज़ों को सजाकर। देखिए स्टार्टिंग तो इसी तरीके से रहेगा, मैं ईश्वर की असीम कृपा से स्वस्थ एवं सकुशल हूँ, आशा करती हूँ या फिर करता हूँ कि आप सभी स्वस्थ एवं सकुशल हों, कि आप भी स्वस्थ एवं सकुशल होंगी या फिर होंगे। आगे समाचार यह है कि हमारे यहाँ ठंड और कुहासे की अधिकता के कारण जनजीवन ठप जैसा पड़ गया था। देखिए कितने अच्छे तरीके से लिखा गया है। इस साल ये मतलब ये जो साल बीतता है इसका मतलब इस साल का ठंड और कुहासा कैसा था आप लोग को यही बताना है ना। देखिए आगे समाचार यह है कि हमारे यहाँ ठंड और कुहासे की अधिकता के कारण जनजीवन ठप जैसा पड़ गया था। दिन में भी लोग घर से बाहर निकलना नहीं चाहते थे। कुहासे की भयावहता इस तरह थे कि इस तरह थी कि दिन में भी कुछ दिखाई नहीं पड़ता था। सड़क खाली और शांत जैसा दिखाई पड़ रहा था। तो ये तो सच था, रियलिटी है, इसमें तो कोई शक ही नहीं है, ऐसा सच में हो रहा था जहाँ पर मैं रहती हूँ, ठीक है। मैं तो पंद्रह दिनों तक घर से नहीं निकली, यहाँ पर तक छूट गया है, आप लोग तक लगा दीजिएगा। मैं पंद्रह, मैं तो पंद्रह दिनों तक, ठीक है, मैं तो पंद्रह दिनों तक घर से नहीं निकली, और ये सही बात है, पंद्रह दिनों तक घर से नहीं निकला गया था ठंडी में, इस बार ठंडी पड़ा था। दादी जी हमेशा आग जलाकर बैठी रहती थी, ठीक है। उसके बाद से आगे लिखना है, अनुमान करती हूँ कि मुंबई शहर में इतनी ठंड और कुहासे की भयावहता नहीं होगी। यानी कि ये सारा बात बता देना है कि इस साल हमारे यहाँ का ठंडी कैसा गया, और अनुमान करती हूँ कि मुंबई शहर में इतनी ठंड, यानी कि जहाँ पर मेरी बड़ी बहन रह रही हैं वहाँ पर, यानी कि अनुमान करती हूँ कि मुंबई शहर में इतनी ठंड और कुहासे की भयावहता नहीं होगी, मतलब इतना ठंड और कुहासा नहीं पड़ रहा होगा। यहाँ पर ख़त्म हो गया ना, मतलब हमारे यहाँ किस तरह का ठंड और कुहासा पड़ा ये तो बता दिया गया, मतलब कि टॉपिक कंप्लीट। अब लास्ट में आ जाना है और लास्ट में इस तरह से लिखना है, मेरी तरफ से परिवार के सभी बड़ों को चरण स्पर्श तथा छोटों को प्यार भरा आशीर्वाद। ये लास्ट में देखिए ब्लैक कलर के मार्कर से लिखी हूँ ना, यानी कि ये हर पत्र में रहेगा, चाहे आप किसी के पास भी पत्र क्यों ना लिख रहे हो, मामा मामी फूफा फूफी माता पिता चाचा चाची, किसी के पास भी, लास्ट में ये ज़रूर लिखिएगा, मेरी तरफ मेरी तरफ से परिवार के सभी बड़ों को चरण स्पर्श, चरण स्पर्श किया जाता है ना, तो चरण स्पर्श तथा छोटों को प्यार भरा आशीर्वाद, छोटों लोगों को यानी कि हमसे जो छोटे हैं उनको प्यार भरा आशीर्वाद।
ठीक है। और यहाँ पर हो जाती है आप लोगों का टॉपिक ख़त्म, मतलब जिस भी टॉपिक पर ये पत्र लिखा लिखना था वो टॉपिक कंप्लीट हो जाता है। और उसके बाद से आप लोगों को पत्र के फिर से दाएं तरफ चले आना है, राइट हैंड साइड, और नीचे कोने में चले जाना है और लिखना है आपकी बहन, क्योंकि यहाँ पर आप जिसके पास पत्र लिखे हैं उसके क्या लगते हैं। मैं ये पत्र लिखी हूँ अपनी बड़ी बहन के पास, तो मैं बड़ी बहन की क्या लगती हूँ, उनकी छोटी बहन लगती हूँ, तो इसी वजह से मैं लिख दी हूँ आपकी बहन, या फिर आपकी छोटी बहन भी मैं लिख सकती थी, या फिर आपकी प्यारी बहन भी लिख सकती थी, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पर बस आप लोग को ये लिखना रहता है कि आप जिसके पास पत्र लिखे हैं उसके आप क्या लगते हैं, वो आपको क्या कहती हैं, ठीक है। मेरी बड़ी बहन मेरे को छोटी बहन ही कहेंगी, मतलब जो भी हो मेरे नाम से पुकारती हैं, तो मैं उनकी क्या लगती हूँ, छोटी बहन, तो इसी वजह से मैं लिख दी हूँ आपकी बहन, या फिर आपकी छोटी बहन भी लिख सकती हूँ, या फिर आपकी प्यारी बहन, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। आपकी प्यारी बहन भी लिख सकते हैं, अगर आप भाई हैं तो लिख दीजिएगा आपका भाई, आपका प्यारा भाई, ठीक है, इस तरह से। और नीचे आप लोगों को नाम नहीं लिख रहा है, नहीं लिखना है, क्योंकि आप लोग एग्जाम हॉल में बैठकर ये पत्र लिख रहे हैं ना, तो नाम लिखने की ज़रूरत नहीं है। नाम की जगह ए बी सी जैसा कि मैं डाल दी हूँ, इस तरह से आप लोग डाल दीजिएगा, ठीक है। यहाँ पर तो कंप्लीट हो गया। अब इसी के आप लोगों को बाएं तरफ आ जाना है, जहाँ पर आप लोग ये आपकी बहन मतलब कि ए बी सी यहाँ पर नाम लिखे हैं, जस्ट इसी के बाएं तरफ आ जाना है, लेफ्ट हैंड साइड, और पता डालना है। किसका पता, जिसके पास आप लोग खत लिखे हैं उसका पता, यानी कि ये खत लिखा गया है, ये पत्र लिखा गया है बड़ी बहन के पास, तो बड़ी बहन का पता आप लोगों को डालना है, यानी कि जिसके पास खत लिखा जाता है, पत्र लिखा जाता है, उसका पता यहाँ पर डाला जाता है। तो देखिए मैं पता लिखकर डैश दे दी हूँ, और बड़ी बहन कहाँ की रहने वाली है, तो रविंद्रनाथ रविंद्र राय, मुंबई सेंट्रल, बस शॉर्टकट में लिख दी हूँ, हो गया पता ख़त्म। और यहाँ पर फाइनली हो गया अनौपचारिक पत्र, यानी कि जो सगे संबंधियों के पास पत्र लिखे जाते हैं इसी तरीके से लिखा जाता है। बस यही हंड्रेड परसेंट सही तरीका। अगर आप लोग इस तरह से ख़त लिखते हैं तो एग्जामिनर जो कॉपी चेक करने वाला है एक मार्क्स भी नहीं काटेगा, फुल मार्क्स यानी कि पाँच का पाँच नंबर आप लोग के मुट्ठी में आ जाने वाला है अगर आप इस तरीके से ख़त लिखते हैं तो, यानी कि पत्र लिखते हैं तो। बहुत ही ज़बरदस्त और हंड्रेड परसेंट सही ट्रिक है, सही तरीका है, ठीक है ना। तो I hope आप लोगों को अनौपचारिक पत्र लिखना समझ में आ गया होगा कि कैसे अनौपचारिक पत्र यानी कि अपने सगे संबंधियों के पास पत्र लिखे जाते हैं। अब चलिए मैं फिर से बोर्ड मिटाती हूँ। अब हम लोग सीखते हैं कि औपचारिक पत्र में आवेदन पत्र को हम लोग कैसे लिखेंगे, क्योंकि आवेदन पत्र जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अब धीरे धीरे अनौपचारिक पत्र को ख़त्म किया जा रहा है। अब आप लोगों के एग्जाम में उतना अनौपचारिक पत्र यानी कि ये जो सगे संबंधियों के पास पत्र लिखने के लिए आता है ना, ये पत्र लिखने के लिए अब नहीं बोल रहा है। अब आप लोगों के एग्जाम में ज़्यादातर आवेदन पत्र लिखने के लिए ही आ रहा है। तो आवेदन पत्र लिखना आप लोग को सीखना ही होगा, वो भी नहीं तो हंड्रेड परसेंट ज़बरदस्त और सही तरीका। तो चलिए आवेदन पत्र लिखने का एकदम सही तरीका मैं आप लोगों को बताती हूँ। अगर आप लोग यहाँ तक स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, ले लीजिए फटाफट स्क्रीनशॉट।
अब आइए हम लोग समझते हैं कि औपचारिक पत्र को कैसे लिखा जाता है, जिसमें आवेदन पत्र आता है। टाइटल में लिख दी हूँ आवेदन पत्र। इस तरह से आप लोगों को टाइटल नहीं लिखना है, ये तो मैं आप लोगों को समझाने के लिए लिखी हूँ ना। आप लोग इस तरह से टाइटल नहीं देंगे आवेदन पत्र, आप लोग डायरेक्ट आवेदन लिखना स्टार्ट ही कर देंगे। तो चलिए समझते हैं। जैसा कि मैं ये एक आवेदन लिखी हूँ और क्वेश्चन दिखा दे रही हूँ कौन से क्वेश्चन का है, आप लोगों को स्क्रीन पर शो हो रहा होगा। देखिए यहाँ पर क्वेश्चन है कि अपने मोहल्ले की गंदगी की सफाई के लिए नगर निगम के महापौर के पास एक आवेदन पत्र लिखें। इस तरह से आप लोग के एग्जाम में क्वेश्चन पूछ सकता है, तो आप लोग कैसे लिखेंगे आवेदन पत्र, चलिए समझते हैं हंड्रेड परसेंट सही तरीका आवेदन पत्र लिखने का। और ज़रूरी नहीं है कि सवाल यही पूछे, किसी के पास भी आवेदन पत्र लिखने के लिए बोल सकता है। कहेगा कि कॉलेज के जो प्रधानाचार्य हैं उनके पास आप एक आवेदन पत्र लिखिए छुट्टी के लिए, आप दस पंद्रह दिन की छुट्टी चाहते हैं तो उसके लिए आप लोग प्रधानाचार्य के पास आवेदन पत्र लिखिए, या फिर आप कॉलेज की फ़ीस माफ़ करने के लिए आप अपने प्रिंसिपल के पास आवेदन पत्र लिखिए, या फिर कोई भी मुद्दे पर दे सकता है किसी के पास भी आवेदन पत्र लिखने के लिए। किसी कंपनी में भी बोल सकता है, या फिर स्वास्थ्य मंत्री, वित्त मंत्री, किसी के पास भी बोल सकता है आवेदन पत्र लिखने के लिए। तो चलिए समझते हैं आखिर हंड्रेड परसेंट सही तरीका क्या है आवेदन पत्र लिखने का। आप लोग देख सकते हैं मैं यहाँ पर लिख दी हूँ। सबसे पहले आवेदन लिखने के लिए आप लोगों को पेज के बाएं तरफ जाना है एकदम कोने में, और सबसे पहले आप लोगों को लिखना है सेवा में, जैसा कि मैं लिख दी हूँ। और आप देख सकते हैं बोर्ड पर मैं दो कलर के मार्कर से लिखी हूँ। जो ब्लैक कलर के मार्कर से लिखी हूँ ना, ये हर आवेदन पत्र में आप लोगों को लिखना है, ठीक है। और ब्लू कलर के मार्कर से जितने भी शब्दों को मैं लिखी हूँ वो टॉपिक चेंज होने पर चेंज होता रहेगा। तो स्टार्टिंग में सबसे पहले हर आवेदन पत्र में, चाहे आप किसी के पास भी आवेदन क्यों ना लिख रहे हो, स्कूल के प्रिंसिपल के पास, हेडमास्टर के पास, प्रधानाचार्य के पास, या फिर किसी भी वित्त मंत्री, स्वास्थ्य मंत्री, नगर निगम के महापौर के पास, किसी के पास भी, आप सबसे पहले स्टार्टिंग में क्या लिखेंगे, सेवा में। ये हर आवेदन पत्र में रहेगा, सेवा में, और ऊपर में के ऊपर ये बिंदु रहना चाहिए, सेवा में, और इस तरह उसके बाद से कॉमा दे देना है और जस्ट एक लाइन नीचे चले आना है। और जितना दूर सेवा में लिखा गया है ना, इतना स्पेस छोड़ते हुए यहाँ पर आप लोग को लिखना है। जिसके पास आप आवेदन लिख रहे हैं उसका नाम लिखना है, पद के साथ उसका नाम लिखना है। जैसे कि देखिए जो क्वेश्चन दिया रहता है ना, उसी में दे देता है कि आपको किसके पास पत्र लिखना है और किस मुद्दे पर लिखना है। देखिए यहाँ पर क्वेश्चन में लिखा हुआ है कि अपने मोहल्ले की गंदगी की सफाई के लिए नगर निगम के महापौर के पास एक आवेदन पत्र लिखिए। बता दिया है ना किसके पास पत्र लिखना है, नगर निगम के महापौर के पास, महापौर के पास। तो वही चीज़ यहाँ पर लिख देना है, श्रीमान महापौर महोदय। अगर बोलता है कि आप अपने प्रधानाचार्य के पास आवेदन पत्र लिखिए, तो आप लोग यहाँ पर लिखते हैं श्रीमान प्रधानाचार्य महोदय या फिर प्रधानाध्यापक महोदय। तो बस जहाँ पर आप लोगों को आवेदन पत्र लिखने के लिए बोले उसका नाम यहाँ पर लिख देना है। जैसे कि यहाँ पर महापौर के पास लिखने के लिए बोला है तो मैं लिख दी हूँ श्रीमान महापौर महोदय। अब उसके बाद जस्ट एक लाइन नीचे आप लोगों को पता लिखना है, मतलब कि ये महापौर कहाँ के महापौर हैं, नगर निगम के महापौर है तो कहाँ के, मतलब स्थान लिखना है। तो जैसे कि मैं लिख दी हूँ महापौर नगर निगम बिहार। इस तरह मान लीजिए आप किसी प्रधान अध्यापक के पास लिख रहे हैं तो प्रधान अध्यापक कौन से स्कूल के हैं, आप लोग को स्कूल का नाम लिखना है और जगह का नाम लिखना, स्थान बस यहाँ पर पता लिखा जाता है। तो मैं लिख दी हूँ श्रीमान महापौर महोदय और नीचे पटना नगर निगम बिहार। अब सबसे इम्पॉर्टेंट पॉइंट है विषय। इसी तरीके से आप लोग को विषय लिखकर डैश दे देना है और विषय यानी कि किस टॉपिक पर, किस लिए आप ये आवेदन लिख रहे हैं, वहाँ यहाँ पर आप लोगों को क्या लिखना है, वो टॉपिक लिखना है, मतलब किस लिए आप आवेदन लिखे हैं। तो जैसे कि ये क्या है, अपने मोहल्ले की गंदगी की सफाई के लिए नगर निगम के महापौर के पास एक आवेदन लिखे, यानी कि मोहल्ले की सफाई के लिए आवेदन लिखना है। तो देखिए मैं लिख दी हूँ मोहल्ले की मोहल्ले की गंदगी की सफाई के सम के संबंध में, यहाँ पर लास्ट में के संबंध में लगाना ज़रूरी है, ठीक है। मान लीजिए अगर आप प्रधानाध्यापक के पास पत्र लिखे होते छुट्टी के लिए, पंद्रह दिन की छुट्टी के लिए, तो आप यहाँ पर लिख दें पंद्रह दिनों की छुट्टी के संबंध में, मतलब लास्ट में ये के संबंध में लगाना ज़रूरी है, तभी तो पता चलेगा कि किस संबंध में, किस संदर्भ में ये आवेदन लिखा गया है, आखिर विषय क्या है, टॉपिक क्या है, मुद्दा क्या है। तो यहाँ पर डायरेक्ट दिख जा रहा है विषय क्या है, मोहल्ले की गंदगी के सफाई के संबंध में, ठीक है ना। इसी तरीके से आप लोगों को लिखना है, विषय लिखकर डैश दे देना है और जिस टॉपिक पर आप लोग को आवेदन लिखना है उस टॉपिक को लिख देना है और जस्ट के संबंध में लास्ट में जोड़ देना है, ठीक है। उसके बाद जस्ट एक लाइन नीचे चले आइए और लिखिए महाशय। महाशय लिखने के बाद कॉमा दे दीजिए और फिर एक लाइन नीचे आकर जितना दूर महाशय लिखा गया है, मतलब इतना स्पेस छोड़ते हुए यहाँ से आप लोग को लिखना है सविनय निवेदन है कि, आप किसी के पास भी आवेदन लिखिए, स्टार्टिंग यही रहेगा, सविनय निवेदन है कि, ठीक है। अब उसके बाद से जिस टॉपिक पर, जिस विषय में ये पत्र लिखना है उस विषय को आप लोगों को लिखना है। अब यहाँ पर मैं जो ब्लू कलर के मार्कर से लिखी हूँ ना, ये आप लोगों के ऊपर डिपेंड करता है कि आप कितने अच्छे तरीके से शब्दों को सजा कर लिख पा रहे हैं और, और अपनी बात को रख पा रहे हैं, अपनी बात को कह पा रहे हैं। तो देखिए यहाँ पर मैं कितने अच्छे तरीके से शब्दों को सजाकर अपनी बात को कह दी हूँ। सविनय निवेदन है कि मैं आपके नगर निगम के अंतर्गत जीरो सिक्स वार्ड में मोगलपुरा इलाके में रहती हूँ। मतलब कि बता देना है कि कौन से वार्ड में और कौन से स्थान से, कौन से जगह से आप बिलोंग करते हैं। तो यहाँ पर मैं आपके नगर निगम के अंतर्गत जीरो सिक्स यानी कि जीरो छः वार्ड में मोगलपुरा इलाके में रहती हूँ, ताकि पता भी चल जाए महापौर को कि मैं कौन से वार्ड में हूँ और कौन से वार्ड की सफाई करानी है, ठीक है। तो ये हो गया। इस इलाके में कचरे का अंबार लगा है, गली में नाले का पानी भरा है, कचड़े युक्त नाली के पानी से दुर्गंध आ रही है। मुहल इस कारण यहाँ पर इस कारण छूट गया है, लेकिन फिर भी कोई दिक्कत नहीं है। कचड़े युक्त नाली के पानी से दुर्गंध आ रही है। मोहल्ले में हैजे का प्रकोप भी प्रारंभ हो गया है। ये बताना ज़रूरी है, तभी तो महापौर जी को लगेगा कि हाँ ज़रूरी है, क्योंकि क्या हो रहा है, बीमारी फैल रही है, हैजे का प्रकोप बढ़ रहा है। इस वक्त के वजह से मुझे जल्द से जल्द जो है मोहल्ले की गंदगी की सफाई करवानी चाहिए। तो इस वजह से मैं लास्ट में लिख दी हूँ मोहल्ले में हैजे का प्रकोप भी प्रारंभ हो गया है, इस वजह से अब जस्ट आप लोगों को नीचे चले आना है। यहाँ तक तो आप अपनी बात कह दिए, अब एक लाइन नीचे आकर इतना स्पेस छोड़ते हुए अतः श्रीमान से आग्रह है कि ये भी हर आवेदन में रहेगा। लास्ट में जो भी आप बात कह दिए तो फिर लास्ट में आप लोगों को आग्रह करना पड़ेगा कि हाँ अतः श्रीमान से आग्रह है कि, क्या आग्रह है कि अपने स्तर से शीघ्र कचड़े और नाले की सफाई कर डीटी, डीडीटी का छिड़काव करवा दे, जिससे मोहल्ले वासियों की बीमारियों से रक्षा हो सके। यहाँ पर लास्ट में हो गया एंड, मतलब कि अतः श्रीमान से आग्रह है कि जो मोहल्ले की सफाई है, मतलब कचड़े और नाले की सफाई जल्द से जल्द करवाकर डीडीटी का छिड़काव करवा दे, जिससे मोहल्ले वासियों की बीमारियों से रक्षा हो सके। लास्ट में आप लोग को आग्रह कर देना और यहाँ पर आप लोग की बात कंप्लीट हो जाती है। और फिर लास्ट में नीचे चले जाना है दाएं तरफ और लिखना है निवेदिका, क्योंकि आप निवेदन कर रहे हैं। अब यहाँ पर अगर मैं लड़की हूँ तो निवेदिका लिखी हूँ, अगर आप पुरुष हैं, मेल हैं तो आप लिखेंगे निवेदक, अगर आप लड़की हैं तो आप लिखेंगी क्या, निवेदिका। ठीक है, निवेदिका लिखकर नीचे अपना नाम नहीं लिखना है, क्योंकि आप लोग एग्जाम हॉल में बैठकर ये आवेदन लिखे हैं तो नाम लिखने के बजाय आप लोग को क्या लिखना है, ए बी सी लिख देना है और जस्ट उसके नीचे वार्ड संख्या लिख देना है, कौन से वार्ड संख्या से आप बिलोंग करते हैं। मैं ज़ीरो सिक्स लिख ली हूँ, आप कोई भी लिख सकते हैं, ज़ीरो सेवन या फिर साठ सत्तर कुछ भी। ठीक है, तो ये हो गया निवेदिका। अब मान लीजिए आप लोग प्रधानाध्यापक के पास ख़त लिखे होते, मतलब ये सॉरी आवेदन लिखे होते, तो आप लोग लिखते श्रीमान प्रधानाध्यापक महोदय, यहाँ पर स्कूल का नाम लिखते हैं और जो भी विषय होता आप लोग लिख देते। महाशय लिखने के बाद सविनय, ठीक है, निवेदन है कि जो भी आप लोगों को बात यहाँ पर कहना होता आप कह देते। लास्ट में आकर आप क्या लिखते, आपका आज्ञाकारी छात्र। अगर आप स्टूडेंट हैं, मेल हैं, तो आप लिखते आपका आज्ञाकारी छात्र और नीचे नाम लिखने के बजाय एबीसी लिख देते, कोई दिक्कत नहीं है। अगर आप लड़की होती तो आप लिखती आपका आज्ञाकारी छात्रा, ठीक है ना, छात्रा, छात्रा लड़की को कहते हैं, छात्र लड़का को कहा जाता है। तो यहाँ पर लिखते हैं आपका आज्ञाकारी छात्र और लड़की है तो आपका आज्ञाकारी छात्रा, तो यहाँ पर कंप्लीट हो जाता, ठीक है ना। लेकिन यहाँ पर ये महापौर जी के पास लिखा गया है तो यहाँ पर मैं लिख दी हूँ निवेदिका, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पर निवेदिका, अगर आप निवेदक हैं तो निवेदक लिख दीजिए और वार्ड संख्या तो हो ही गया। अब जस्ट आप लोगों को इसी के बाएं तरफ चले आना है और डेट डालना जरूरी है ना, तो लिख दीजिए दिनांक, कितना तारीख है आज, दो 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 हज़ार चौबीस, जैसा कि मैं लिख दी हूँ। बस यहाँ पर हो जाता है आप लोगों का आवेदन पत्र कंप्लीट। इसी तरीके से इसी रूल और रेगुलेशन को फॉलो करते हुए अगर आप लोग आवेदन पत्र लिखते हैं तो मैं पूरे विश्वास के साथ कह रही हूँ कि आप लोग का एक नंबर भी नहीं कटने वाला है, फुल मार्क्स आप लोगों के मुट्ठी में आ जाने वाला है, ठीक है ना। तो इसी तरीके से आप लोग आवेदन पत्र लिखिएगा और एकदम ज़बरदस्त आप लोगों को, मतलब जो कॉपी चेक करने वाला है ना, एकदम खुश हो जाने वाला है। स्टार्टिंग इतना ज़बरदस्त है, इतना नियम और रूल रेगुलेशन को फॉलो करते हुए लिखेंगे तो ऐसा हो ही नहीं सकता है कि आप लोग का नंबर कटे, ठीक है ना। तो आई होप आप लोगों को समझ में आ गया होगा जो कुछ भी मैं आप लोगों को समझाई, निबंध लिखना, ये अनौपचारिक पत्र लिखना, औपचारिक पत्र लिखना, अगर समझ में आया है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। अगर आप लोग बिना लाइक करके जाते हैं तो मैं समझूंगी कि सच में आप लोगों को समझ में नहीं आया है। तो अगर समझ में आया है तो लाइक करें और जितना ज़्यादा हो सके ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि सभी लोग और सभी स्टूडेंट इस वीडियो का लाभ उठा सके, ठीक है ना। अगर आप लोग चैनल पर नए नए आए हुए हैं, मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ज़रूर ऑन कर लीजिएगा ताकि जब भी, भी वीडियो अपलोड हो या फिर लाइव क्लास हो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। अगर आप लोग चाहते हैं यहाँ तक स्क्रीनशॉट लेना तो कोई दिक्कत नहीं है, ले लीजिए फटाफट स्क्रीनशॉट। तो चलिए आज के इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। इसी के साथ मैं आप सभी लोगों से विदा लेती हूं और आई होप आप लोग वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दिए होंगे। काफ़ी मेहनत भी लगा है इस वीडियो को शूट करने में और आप लोग के एग्जाम से पहले ये ज़बरदस्त वीडियो अपलोड की हूँ, इस बात पर तो लाइक शेयर बनता है। आई होप आप लोग लाइक शेयर ज़रूर कर दिए होंगे। तो फिर मिलेंगे हम लोग अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।